आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इन दोनों स्विंग में से किस स्विंग के अंदर ज़्यादा ऑसिलेशन की स्पीड होगी। तो चलिए जानते हैं बिना टाइम वेस्ट करें कि क्या है इसका करेक्ट आंसर। अगर आप इसका आंसर जानना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए सिंपल पेंडुलम का कंसेप्ट। सिंपल पेंडुलम एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें एक फ्लेक्सिबल स्ट्रिंग होती है, जैसा कि आप देख सकते हैं डायग्राम में, और इसके फ्री एंड पर हम एक मेटल स्फीयर को बांधते हैं जिसको हम सिंपली बॉब कहते हैं। जब आप इस बॉब को किसी एक एक्सट्रीम पर ले जाके छोड़ते हैं तो ये पेंडुलम एक मोशन करता है और इस मोशन का नाम है ऑसिलेटरी मोशन, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि स्विंग्स के अंदर ऑसिलेशन होते हैं। तो अगर आपको इस डिवाइस में एक ऑसिलेशन का टाइम पीरियड कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है T equal to two pi square root L upon G. यहाँ पर कैपिटल एल होता है लेंथ, ये जो लेंथ है ये ली जाती है हमेशा बॉडी के सेंटर ऑफ मास से, एंड जी होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी यहाँ पर टाइम पीरियड जो होता है वन ऑसिलेशन का वो डिपेंड करता है लेंथ पर and acceleration due to gravity पर। तो हम डायरेक्टली ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर ये जो टाइम है ये डिपेंड करता है सीधे-सीधे लेंथ पर, कि जितना ज़्यादा लेंथ होगी उतना ही ज़्यादा उसे टाइम लगेगा, जितनी कम लेंथ होगी उतना ही कम उसे टाइम लगेगा वन ऑसिलेशन के लिए। अगर हम बात करें अपने सेम क्वेश्चन की, हमारे पास दो स्विंग थे, swing A and swing B. तो अगर हम इन दोनों स्विंग्स में पहले लेंथ कैलकुलेट करें कि दोनों केसेस में लेंथ कैसे कैलकुलेट की जाएगी। जो फर्स्ट स्विंग है उसमें ही पर्सन बैठा हुआ है, तो हम इसकी लेंथ कैलकुलेट करेंगे from its centre of mass. बिल्कुल सेम स्विंग बी में भी हम लेंथ कैलकुलेट करेंगे उसके सी ओ एम से। तो आप देख सकते हैं स्विंग ए में जो लेंथ है वो है एल ए, हमने उसे नाम दिया है, और स्विंग बी के केस में जो लेंथ है उसको हमने एल बी नाम दिया है। अब आपको दोनों डायग्राम्स में बिल्कुल क्लियर दिख गया होगा कि किस केस में लेंथ कम है और किस केस में ज्यादा। तो अगर हम स्विंग ए की बात करें, स्विंग ए में लेंथ जो है वो ज्यादा है, और अगर लेंथ ज्यादा होती है तो आपको भी पता है टाइम पीरियड जो होगा वन ऑसिलेशन का वो भी हो जाएगा ज्यादा। अभी हमने पढ़ा था कि time period of one oscillation proportional to length. बिल्कुल सेम स्विंग बी की अगर हम बात करें, स्विंग बी में आप देख सकते हैं यहाँ पर effective length from C O M is very less. अगर लेंथ यहाँ पर कम हो चुकी है तो टाइम पीरियड जो होगा वन ऑसिलेशन का वो भी होगा कम। तो अब देखिए एक हमारे पास फॉर्मूला होता है एंगुलर स्पीड कैलकुलेट करने का, that is omega equal to two pi upon T, where T is the time period for one oscillation. अगर हम स्विंग ए में उसकी एंगुलर स्पीड निकालें कितनी होगी, तो हमने फॉर्मूला लगाया omega equal to two pi upon T. अब आपको अभी अभी बताया गया था स्विंग ए के अंदर टाइम ज्यादा है due to its more length, इसलिए यहाँ पर ओमेगा जो होता है एंगुलर स्पीड वो टाइम के साथ रखता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन, जिससे कि ओमेगा की वैल्यू हो जाएगी कम, क्योंकि यहाँ पर टाइम ज्यादा है स्विंग ए में एक ऑसिलेशन का, इसलिए उसकी स्पीड हो जाएगी यहाँ पर कम। अगर हम बात करें स्विंग बी में एंगुलर स्पीड की, अभी मैंने आपको बताया था स्विंग बी में time period for one oscillation is less, अगर ये लेस है तो ओमेगा आपको मिलेगा ज्यादा। तो आप समझ गए होंगे क्या है इसका correct answer. So the correct answer is swing B. Swing B के अंदर लेंथ कम होती है जिससे टाइम भी कम हो जाता है वन ऑसिलेशन का, और टाइम कम होने से एंगुलर स्पीड बढ़ जाती है। तो ये था इसका करेक्ट आंसर।